Hi everyone, this is Brijesh Singh, welcome to my YouTube channel. आज हम करेंगे लेबर के ऊपर एकदम बेसिक क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपको T Y B com level के लिए काम आएगा और ca inter के लिए भी काम आएगा, ठीक है। तो सुने, अभी तक कोई लाइव नहीं दिखाई दे रहा है। Calculate the calculate the earning of the worker under Halsey system and Rowan system. The relevant data is as below. तो क्वेश्चन में बेसिक क्या क्या दिया है, टाइम रेट दिया है, टाइम रेट पर आवर, एक घंटे को एक घंटा वर्कर काम करेंगे तो उनको टेन रुपीज़ दिया जाएगा। टाइम अलाउड का मतलब स्टैंडर्ड आवर्स, इसी को स्टैंडर्ड आवर्स बोलते हैं, एस एच। टाइम अलाउड ना, किसी जॉब को करने में कितना समय आपको दिया गया, that is standard. Time taken, time taken उस वर्कर ने उस जॉब को करने को कितना समय लिया, that is an actual hours. जैसा आप एग्जाम देते हो तो आपको टाइम देते हैं ना, ये जॉब को करने में इतना समय, जब आप एग्जाम देते हो तो आपको तीन घंटा देते हैं, लेकिन आपने उसको कितना समय में किया, दैट इज एन एक्चुअल। वैसे यहाँ पर दिया टाइम अलाउड दिया है एट आवर्स और टाइम टेकन सिक्स आवर्स, इसी को बोलेंगे एक्चुअल आवर्स। तो स्टैंडर्ड में से जब एक्चुअल माइनस करोगे, इसी को बोलते हैं टाइम सेव, मतलब वर्कर ने टू आवर्स बचा लिया। आपको क्या करना है, अर्निंग निकालना है, earning of the worker as per Halsey and as per Rowan. तो क्या करना है आपको, सबसे पहला कुछ बेसिक वर्किंग हमेशा लिख लेना। स्टैंडर्ड आवर्स कितना दिया था, एट आवर्स, बरोबर, माइनस एक्चुअल आवर्स कितना दिया है, सिक्स आवर्स। स्टैंडर्ड में से एक्चुअल माइनस करोगे तो आएगा टाइम सेव, टाइम सेव्ड है टू आवर्स, बरोबर। और इसमें एक्चुअल रेट आर लिख, आर भी लिख सकते हो, एक्चुअल रेट भी लिख सकते हो। तो एक्चुअल रेट दिया है सिक्सटी पर आवर। अब ये बताओ अर्निंग निकालना है, पहले हालसे ट्राई करते हैं, अर्निंग निकालते हैं पहले हालसे के हिसाब से, ठीक है। तो Halsey earning as per Halsey, earning as per Halsey formula क्या है, actual hours into actual rate. Actual hours into actual rate करोगे तो ये उनका बेसिक वेजेस हो गया, प्लस बख्शिश भी देना है जिसको हम इंसेंटिव बोलते हैं। तो फॉर्मूला क्या अप्लाई करोगे, हालसे है ना, टेक्निक बताया था हालसे का, फिफ्टी परसेंट करने का, फिफ्टी परसेंट किसका, टाइम सेव्ड का, इनटू एक्चुअल रेट।
भूल जाओगे तो टेक्निक याद रखना, H for Halsey, H for, H for Halsey और एच फॉर हाफ, ये टेक्निक याद रखोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा फॉर्मूला में। तो ये ट्राई करते हैं। ये बताओ एक्चुअल आवर्स कितना दिया था क्वेश्चन में? Actual hours six hours into actual rate, एक घंटे का वर्कर को सिक्सटी रुपीज दिया जाएगा, into sixty plus fifty percent of the time save ना, तो fifty divide by hundred into what is the time save? Time save two hours into actual rate sixty. तो सिक्स इंटू सिक्सटी करोगे तो आंसर आएगा थ्री सिक्सटी। ये तो उनका पगार हो गया, बेसिक पगार, प्लस आपने कंपनी का समय बचाया ना तो आपको रिवॉर्ड दिया जाएगा, बख्शिश, तो इंसेंटिव, इसी को इंसेंटिव बोलते हैं। Thank you, thank you Ashwini और थैंक यू प्रकाश, नमस्ते। सुने, फिफ्टी परसेंट ऑफ टू निकालो इंटू सिक्सटी करो, आंसर आएगा सिक्सटी। तो थ्री सिक्सटी प्लस सिक्सटी करोगे तो आपको अर्निंग मिलेगा। अगर वो वर्कर को हाल से हिसाब से पैसा देते हो तो कितना पैसा दोगे? फोर ट्वेंटी रुपीज। बोलो डाउट है इसके अंदर? अर्निंग आवर्स पर Halsey कैसा आएगा? एकदम इजी है। ये उनका पगार है और ये उनका incentive. Good evening, good evening. Next आगे बढ़ते हैं, Halsey हो गया, अगला करते हैं रोवन। अभी रोवन के आपसे कैसा करोगे तो earning as per Rowan, earning as per Rowan, तो उसका फॉर्मूला क्या लिखोगे? सेम ये वाला पार्ट सेम है, बेसिक वेजेस, ओके। तो actual hours into actual rate, ये उनका पगार हो गया। सुने ना कितना घंटा काम किया था और एक घंटे का रेट क्या है, प्लस अभी रोहन का बख्शिश कैसा कंसेप्ट है, इंसेंटिव, टाइम सेव्ड, ठीक है ना, time save divide by standard hours, time save divide by standard hours into actual hours into actual rate करना है, ठीक है ना। अगर सर ये भूल जाऊंगा तो एग्जाम में बिल्कुल टेंशन मत लो, एकदम इजी है। Actual hours into actual rate याद रहता है ना, यही कॉपी पेस्ट यहाँ पर भी लिख देना। और एक्स्ट्रा क्या लिखते हैं, टाइम से डिवाइड बाय स्टैंडर्ड आवर्स। तो चलो इसको लिखते हैं, what is the actual hours, ये वाला पार्ट तो सेम ही रहेगा ना, तो सिक्स आवर्स इंटू एक घंटे का सिक्सटी रुपीज प्लस, अब आते हैं इंसेंटिव, इंसेंटिव मतलब बख्शिश। आपने कंपनी का टाइम बचाया तो रोहन के से आपको बख्शिश कितना मिलेगा, टाइम से, what is the time save in this question, two hours divide by standard hours, standard hours eight into actual hours six into actual rate sixty, ठीक है ना।
सिक्स इंटू सिक्सटी करोगे तो सेम थ्री सिक्सटी आएगा आपको। ये तो उनका बेसिक वेजेस हो गया जो आपने मेहनत किया था, प्लस ये रहा बख्शिश, जितना भी आपने समय बचाया था उसको हम लोग शेयर करेंगे एक्चुअल आवर्स और स्टैंडर्ड आवर्स के रेशियो में। जितना भी आपने समय बचाया था उसको एक्चुअल आवर्स और स्टैंडर्ड आवर्स के रेशियो में शेयर करते हैं यहाँ पर। तो two into six by eight into sixty करोगे तो आपको बख्शिश मिलेगा नाइन्टी। तो दोनों को प्लस करोगे तो आपको पेमेंट कितना मिलेगा as per the Rowan, four fifty. Okay, तो एज्यूम करता हूँ समझ में आया हालसे और रोवन के हिसाब से अर्निंग कितना दिया जाएगा। आपको कोई डाउट रहे तो कमेंट में ज़रूर बताएँ, और कल भी मिलेंगे लाइव बरोबर दस बजे, ठीक है। Thanks for watching the video.